तोड़े वी आर गुएंग तो डिस्कस्ट दा यूज ऑफ शुपरनेचरल मशिन्री इन दे रेप ओफ दा लोक में आलोकिक शक्तियों का रोल या उनका यूज दे यूज दे यूज ऑफ शुपरनेचरल मशिन्री लाइक गोर्ट, एंजल्स, डेविल्स और सो ओन इस इन इं एक महतवपूर्ण विशेषता होती है किसी भी एपिक की पोईटरी की, इस फाउंड इन एपिक्स ओफ डिफरेंट कंट्रीज, फ्रों इलियर्ट तो पैरडाइज लोस्ट, यह अलग लग देशों के एपिक्स में महा काव्यों में इनका यूज जैवों पाया जाता है, ज इसकी एक हायर सुपर नैचुरल डिवाइन पावर के साथ, एक आलोकिक शक्ति के साथ जो है, उनका संबंध होता है, और वो हायर पावर जो है, उनकी डेस्टिनी को शेप करती है, लास्ट में उनकी, उनका साथ देती है, इट एक्चुली इस एन इन अलाइनेबल पार्ट ओफ एपिक राइटिंग, यह वास्तव में किसी भी एपिक राइटिंग का एक अटूट हिस्सा है, और रेजिज दा सेंट्रल अक्षन ओफ दा एपिक टूदा मेटाफीजिकल वर्ल्ड, और किसी भी एपिक के सेंट्रल अक्षन को केंद्रिय जो कार्यवाई है, उसको परंपरा को जीवित रखने के लिए, पोप ने भी सुपरनैच्रल अलिमेंट्स का यूज किया है, रेप ओफ दे लोक में, पोप एज टू अल्टरनेटिव पोप के पास दो अल्टरनेटिव थे, दो विकल्प थे, ही कुड यूज दा क्रिस्चियन और दा क्लासिक ग्रीक मशिनरी या तो वो क्रिस्चियन मशिनरी का या फिर दा क्लासिक ग्रीक मशिनरी का यूज कर सकता था, वो जातना ये पहुट थे, अलोकि अलोकि शक्तिया है बहुत पवित्र मानी है, तो ऐसे किसी भी वर्क में उनका यूज़ करना ठीक नहीं है वेराइस कीपिंग इन माइड दा मो कैपिक थीम अफ दे रिप अफ दे लोग दे यूज़ अफ क्लासिकल ग्रीक मशिनरी वाज अलसो नोट एन इजी जोब और इसी तरह मो कैपिक एक तिरसकार पूर्ण जो महाकावे है उसमें जो क्लासिकल ग्रीक मशिनरी है उनका यूज़ करना भी एक असान कारिय नहीं था अल दिस कंपेल्ड पूप तो यूज़ सम डिफरेंट काइंड ओफ सुपरेनचरल मशिनरी और इन सब ने पूप को एक अलग तरह की अलोकिक शक्तियों का यूज़ करने पर मजबूर कर दिया जो उसके उधेशों को पूरा कर सके एस दे रेप अफ दे लोक वास मेंट टू सेटराइज दा वैनिटीज बोगस मोरल्टीज एन अंचेस्ट थिंकिंग ओफ 18 सेंचुरी मैन जैसे कि जो रेप अफ दे लोक है वो 18 स्थाब्दी के आदमी और और ओरतों के घमंड नकली नैतिकता और अनहल्दी अस्वस्थ थिंकिंग के उपर एक सटायर है एक व्यंग्य है तो पॉप स्किलफुली यूज़ दा पैटी स्पिरिट्स लाइक सिल्फ्स नेम्स ग्नॉम्स सलमेंडर्स एटसेटरा तो पॉप ने छोटी छोटी आतमाओं को स्पिरिट्स को का यूज़ किया है उनके नाम यहाँ पे दिये गए है सिल्फ्स नेम्स ग्नॉम्स सलमेंडर्स एटसेटरा यह जो स्पिरिट्स है वास्तव में भी 18 साब्दी की औरतों की प्रतिनी दिया है यह जो छोटी-छोटी आत्माई है इनको बहुत सारे काम सोपे गए हैं रेप आफ दा लोक में बहुत सारे उधेशों को यह पूरा करती है यह कवीता के लिए नाटकी रूप से विश्यगत रूप से और सरजनात्मा रूप से बहुत महत्पूर्ण है कीपिंग अप दे ट्रेडिशन ओफ सीरीज एपिक सीरीज एपिक जो श्रिंखला महा काव्य है उनके परंप्रा को कायम रखते हुए पूप ने इन चोड़ चोड़ी स्पिरिट्स का यूज किया है को इंट्रोड्यूज किया है थ्रू दी सुपरनेचरल मशीनरी पूप क्रेट्स दा इंप्रेशन देट दा हिरोइक पार्ट इस ओवर इन सुपरनेचरल यानि के अलोकिक शक्तियों का यूज करते वे पूप यह धार्ना बनाना चाहता है कि जो हिरोइक पार्ट है वो खतम हो चुका है और सूडो हिरोइज्म और अर्टिफिशियल्टी अस टेकन इस प्लेस और नकली जो हिरोइज्म है और कृत रिमता ने इसका स्थान ले लिया है उन लड़को और लड़क beautiful गुमते रहते हैं लड़कों के लिए और बेली जो लड़कों के अपने औरा करशल करने में लगी रहती है यह जो छुट-छुटी स्पीरिट्स है वो केवल एक तिरसकार पूर्ण एपिक की अलिमेंट्स ही नहीं है और ना ही वो अमीर वर्ग के उपर सेटायर करने का वेंगे करने का कोई साधन मात्र है बलकि वो पॉप से एक अच्छी क्वालिटी की जो पॉएम है वो भी बाहर निकलवाने में साहिता करती है इन छोट-छोटी स्पिरिट्स के द्वारा पॉप जो है ठार्विश ताबदी के समारोहों और रिती रिवाजों को का दरपण हमें दिखाता है और उनका तिरसकार भी करता है वो तरीका जब एरियल उस तरीके के उजाकर करता है जिसके द्वारा उसने वूमेन और्तों की जो है पवितरता को बचाया है उन लोड्स से जो है चतुराई से साजी सरचने वाले लड़कों से साजी रचने वाले लोड्स से उनकी जो पवितरता का की रक्षा जो एरियल ने की है जिस तरीके से उनकी रक्षा की है वो अपने आप में ही एक मजाक है तिरसकार है Most of the species of Arial as well as his visit to cave of spleen move simultaneously on mirroring and mocking और उसके एरियल के ज़्यादा तर जो भाशन है और स्पलीन गुफा की जो यातरा है वो साथ साथ चलती है उस समय का दरपन दिखाते हुए और उनका तिरसकार करते हुए उस जो यूग है तत्कालिन समाज है उसका मेरा दरपन दिखाते उसका त्रिसकार करते हुए यह दोनों काम साथ साथ चलते हैं पॉप्स यूज ऑफ सुपरनेच्रल मशिनरी इस गलावर पॉप ने बड़ी चितुराइज या लोकिक शुतियों का यूज किया है दे साइज अफ दिस डानी स्पिर्ट इस आल्जो वेरी इंपोर्टेंट इन चोटी आत्माओं के द्वारा यह दिखाया गया है कि उसके समय की जो ओरतें थी उनकी सोच कितनी छोटी थी इस चाइनी स्पिर्ट इंडिकेट दैट हाव ट्राव ट्राव ट्राइन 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 दिखाया गया है कि उस टाइम की जो ओरतें थी जो तरीके तोर तरीके जो तर्तु जो रीती डिवाज थे वो कितने तुछ थे फ्रम आल इस दिस्क्रिप्शन ओफ सिलिफ मशिनरी इस परफेक्टली क्लिए दाट पोप में डिटान इंटेग्रल पार्ट ओफ पोएम पोप के जो सिल्फ मशिनरी है उनके डिस्क्रिप्शन से इनके वीवरेंड से बात पूरी तरह से क्लियर है कि पोप ने इसे कवीता का एक अभिन अंग बनाया है इस मशिनरी ने जो सहित्तिक मोक्री है सहित्तिक जो मजाख है उसको काफी सम्रिद किया और पोएम को एक ताइमलेस अपील का काम दिया